आज हम बात करेंगे solara active pharma science limited के बारे में। कंपनी का स्टॉक चार सौ दो रुपये में ट्रेड कर रहा है। आज के ट्रेडिंग सीजन में टू पॉइंट थ्री ज़ीरो प्रतिशत की गिरावट, पिछले एक महीने में सात पॉइंट चार छः की तेज़ी और पिछले एक साल के अंदर नौ पॉइंट वन नौ की गिरावट। अगर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की अगर बात करें तो कंपनी ने सेवेंटी सेवन प्रतिशत के शानदार रिटर्न दिया। कंपनी में आपको अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा गिरावट आपको इस स्टॉक में देखने को मिली है अपने अपवर्ड से। और प्रेजेंटली अगर देखें तो यहाँ पर कंपनी कंपनी के जो क्यू फोर के जो नंबर्स है उनकी अपडेट आई है। अगर बात करें अपडेट कंपनी के रिजल्ट की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको जितने भी डाटा देखने को मिल रहे हैं, जो एक्सेप्ट यहाँ पर स्टॉक वो आपको करोड़ के अंदर देखने को मिल रहे हैं। अगर अपन बात करें कंपनी यहाँ पर ये क्वार्टर फोर है फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस का, ये क्वार्टर थ्री है और ये क्वार्टर फोर फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस का। तो यहाँ पर कंपनी जो टोटल इनकम की बात करें तो यहाँ पर क्वार्टर फोर के अंदर तीन सौ पचासी करोड़ की है, जो क्वार्टर थ्री के अंदर चार सौ एक करोड़ की थी। पिछले साल के क्वार्टर फोर के अंदर तीन सौ छियासठ करोड़ की इनकम आपको देखने को मिल रही थी। अगर अपन बात करें टोटल एक्सपेंसेस की तो वहाँ पर क्वार्टर फोर के अंदर तीन सौ अस्सी करोड़ का देखने को मिल रहा है और पिछले साल के क्वार्टर सॉरी पिछले क्वार्टर के अंदर चार सौ एक करोड़ का और पिछले साल के क्वार्टर फोर के अंदर तीन सौ छियानवे करोड़ का आपको एक्सपेंसेस देखने को मिल रहे हैं। अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है five point zero four, five point zero four, zero point five five. और अगर यहाँ की बात करें क्वार्टर फोर तो पिछले साल के क्वार्टर फोर के अंदर थर्टी वन करोड़ का कंपनी को नुकसान हुआ था। अब प्रेजेंटली अगर देखें तो आफ्टर टैक्स की अगर बात करें तो यहाँ पर कंपनी की जो टोटल इनकम है थ्री पॉइंट सेवन सिक्स करोड़ आपको देखने को मिले पिछले क्वार्टर के अंदर ज़ीरो पॉइंट फोर थ्री करोड़ और पिछले साल के क्वार्टर फोर की अगर बात करें तो वन पॉइंट एट वन। यानी अगर कंपनी के रिजल्ट को अगर देखें तो कंपनी ने पिछले क्वार्टर की तुलना में भी अपवर्ड आपको देखने को मिल रही है, पिछले साल के क्वार्टर फोर की तुलना में भी यहाँ पर कंपनी का रिजल्ट आपको अब देखने को मिल रहा है। अगर अपन बात करें फाइनेंशियल ईयर सॉरी अगर उससे पहले अगर कंप्रीहेंसिव इनकम की, अगर क्वार्टर्स की कंप्रीहेंसिव इनकम को अगर देखें तो पिछले क्वार्टर की तुलना में तो यहाँ पर आपको जो है इनकम ज़्यादा देखने को मिल रही है, लेकिन पिछले साल के क्वार्टर फोर की तुलना में अगर देखें तो वहाँ पर जो कंपनी की टोटल इनकम थी थ्री पॉइंट थ्री फोर, यहाँ पर आपको थ्री पॉइंट जीरो टू देखने को मिल रही है। अगर बात करें फाइनेंशियल ईयर की, फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस के अंदर कंपनी की जो टोटल इनकम है वो बारह सौ अट्ठासी करोड़ की थी, जो बढ़कर चौदह सौ छियासठ करोड़। अगर टोटल एक्सपेंसेस को अगर देखें तो पिछले साल तेरह सौ पचहत्तर करोड़ के एक्सपेंसेस थे, वो पंद्रह सौ ग्यारह करोड़ आपको देखने को मिल रहे हैं। अगर अपन बात करें तो कंपनी के जो टोटल इनकम, कंपनी को पिछले साल 58 करोड़ आपको नुकसान में देखने को मिल रही थी, जो इस साल आपको 22 करोड़ के नुकसान में आपको देखने को मिल रही है। और अगर बात करें कंप्रीहेंसिव इनकम की तो यहाँ पर पिछले साल कंपनी की टोटल कंप्रीहेंसिव इनकम 56.40 करोड़ थी, वो यहाँ पर इस बार 24.30, यानी कंपनी को जो नुकसान है पिछले साल की तुलना में आपको कम देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर कंपनी की जो है अभी भी नेगेटिव में आपको देखने को मिल रही है। ये सबसे इंपॉर्टेंट आपको कंपनी के पक्ष में ये आपको चीज़ यहाँ पर नोटिस करनी चाहिए अगर आप इसमें निवेशक हैं तो। और अगर अपन बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की चेंजेस की, प्रमोटर्स की अगर होल्डिंग की बात की जाए तो दिसंबर क्वार्टर के अंदर प्रमोटर की होल्डिंग 40.4 थी, वो यहाँ पर बढ़ती हुई आपको नजर आ रही है मार्च दो हज़ार तेईस के अंदर 40.97। और अगर प्ले शेयर की बात करें तो 33.473 आपको देखने को मिल रहे थे, जो कि मार्च 2023 के अंदर बढ़ के फोर्टी पॉइंट फोर सिक्स, यानी प्रमोटर्स की होल्डिंग भी आपको बढ़ती हुई नजर आ रही है, उसी के साथ प्ले शेयर भी आपको बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन होल्डिंग के साथ यहाँ प्ले शेयर आपको कंटिन्यूसली ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आए हैं, ये एक नेगेटिव पॉइंट आपको इसको मान सकते हैं। उसके साथ अगर बात करें एफ I S की होल्डिंग, तो उन्होंने अपनी होल्डिंग्स को हल्का सा यहाँ पर इंक्रीज होती हुई नजर आई है, नाइनटीन पॉइंट टू सिक्स से बढ़कर नाइनटीन पॉइंट थ्री आपको देखने को मिल रही है। उसके साथ अगर बात करें डी I S की, तो उनकी होल्डिंग थ्री पॉइंट वन से कम होकर टू पॉइंट सेवन फाइव देखने को मिली है। पब्लिक की अगर बात करें तो पब्लिक की होल्डिंग लास्ट क्वार्टर के अंदर thirty seven point three two की देखने को मिल रही थी, वो thirty six point nine five, यानी हल्की सी कमी आपको पब्लिक की होल्डिंग में आपको देखने को मिली है। अगर आप इस स्टॉक में निवेश करना चाहते हो तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजरी जरूर चला लें। I hope video आपको पसंद आया होगा। Keep supporting.